इंडिया सबी फसलों पर आंदोलन को यही खत्म कर देंगे दूसरी और यह कहा गया है कि कल अर्जुन मुंटा जी का जो बयान आया था देशी की कष्विबंदरी का उसके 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 उस्पर अपने सवाल पूछा किसान नेताओं से तो उन्होंने कहा कि उनका बयान बहुत अच्छा है वो शांती पूर वक तरीके से अपना प्रजशन करने की बात कह रहे हैं हम भी शांती पूर तरीके से अपना प्रजशन कर रहे हैं लेकिन सरकार हमारी मांग नहीं मान रही है और उसको लेकर किसान यहाँ पर अड़े हुए है यहाँ पर किसान खिलाई गई है कि आप पहले हिंसा नहीं करेंगे बकाईदा शबत यहां पर दिलाई गई है अपने संबोधन में जो दोनों ही किसा नेता हैं डलेवाल और पंडेर उन्हें दोनों ने युवांगू कशे खिलवाई हैं कि आप कोई लेकिन यहांपर सारे इंतजामाइबं पोक लिलो जेसी मेसीन यहां पर हैं और मशीनों को लेकर खास तरुसे आप आपके जो डीजी पी ऑपंजाब पुलिस के उन्हों ने साफ भी कह दिया है कि उन्मशीनों को यहां पर ना लाया जाए क्योंकि हाइग हाई कोड़ की तरफ सी भी यह कहा गए है कि यह मशीने सब स पूछते हैं कि सडके जाम, बॉर्डर ह में तो किसानिता यह कहते हैं कि हुरेना हैं वो कह रहा है कि हमको दिल्ली जाना है इसको लेकर अब यहांपर गझ्रोद लगातार बना हुआ है किसाने ता इंतदार कर रहे कि सरकार की सर्कार की तरफ से उन्हों कोई संधेश मिले और जैसा कि खबरा भी रही है कि अधिकारियों के सर पर बातचीत के इन सरकार की चल रही है तो हो सकता है कि थोड़ी देर के ब बार जोरदार आसू गैस यहां पर छोड़ना शूरू कर दिया गया है यह ताजा अपडेट है यहां से और सीज़त तस्थिर आपको शम्मू बाटर से दिखा रहे हैं बैटक अगर हो तो सब यहीं चाहते हैं कि शांती पूर तरीके से कोई समाधान निकले लेकिन बैटक शा किसान थोड़ा सा भागने यहां पर बागते हुए में दिखाई दे रहे हैं लेकिन बैटक यह बात कर रहे हैं वह सुत्रों के हवाले से जानकरी जरूर आई है और क्योंकि 11 वजे के आसवाद दिल्ली कुछ शुरू हो ना था अगर बैटक होती है तो शायद शांती पूर भी लुटी तो उस दौरां किसानों की तरफ से भी और हरयाना पुलिस की तरफ से भी जितने भी प्रशासन के लोगया उन सभी लोगों की तरफ से सहयं काफी बरता गया था और चो ती मेड़ जब जब फई तो उसमें सरकार ने प्रकाइद एक प्रस्ताव किसानों को दिया किसान उस प्रस्ताव से खुश नहीं हुए तो सरकार से बाचीत होनी चाहिए लेकिन बाचीत के लिए किसानों ने 21 फरवरी सुवए 11 ये तक का समय मुकरर किया था और अब वो समय आ चुका है किसान अभी भी ये कह रहें कि सरकार हमसे बाचीत करती है तो हम बाचीत करने जाएंगे हम अपने प्रोटेस को यहीं पर स्टेंड़ वाई करेंगे यहीं पर रोकेंगे और जब तर बाचीत से समय नहीं निकलेगा हम आगे नहीं बढ़ेंगे लेकिन क्योंकि एक डेडलाइन थी सुबह 11 वजे की सारी की वो डेडलाइन अब पूरी हो गई है तो अब किसान शायद दिल्ली कूच कर रहे हैं लेकिन अगर इसी बीच अगर बैटर की खवर आती है तो ये आंदोलन आज यहीं पर एक तरीके से स्टेंड़ वाइब मोड मे इंदर सरकार दो साल पहले राजी हो गई थी सरकार ने वादा किया ता और इससे पहले MSP पर तो सरकार ने मावनिजपनी सॉष्च्टों में वो चीज एक तरीके लिखके दी ती तो जिर्ली तो सरकार ने वादा किया है अपने वादय से सरकार मुकर रहे हैं यह ього रोप कि किसान के रहे हैं कि इतने खर्च में तो आप सभी फसलों पर गारंटी दे सकते हैं किसानों ने यह कहा कि 11 बज़े दिल्ली कूच करेंगे और उसी तोरान हमने यहां पर देखा कि किसानों ने आगे बढ़ने की जब कोशिच की तो उसके बाद हर्याना पुलिकी तरफ से किसान नेताओं और केंद्री सरकार के मंत्रियों की दुबारा पांच भी बैटक आज शाम को हो सकती है यह जानकारी अभी मिल रही है हलांकि किसान नेताओं को इस पर यह कहना है कि अभी ऑफीशली हमें इन्विटेशन नहीं आया है यह ख़वर मीडिया के थ्रूई उनको पर देख पा रहा हूं और यह वो हिस्सा है जहां पर हर्याना पंजाब की सीमा आपस में टकराती है शंबू टोल प्लाजा जिसे कहते हैं शंबू बॉडर जिसे कहते हैं जहांसे घगर नदी गुजरती है सामनी की तरफ आप देखेंगे तो कई दूर जाकर आपको हर्यान पुलिस की जलक दिखाई देती है और हर्याना पुलिस ने पूरे एक किले की तौर पर उस दो पुल जो घगर नदी उपर बने हुए उसको किले के रूप में तब्दील कर दिया है दूर दूर तक सिर्फ किसान इकिसान दिखाई दे रहे हैं करीब 6-7 कुलिमिटर लंबा ट्रालियों का काफिला है और उस काफिले में जो ट्रॉलिया है वो यहाँ पर साथ दिन से यहाँ पर लगी हुई थी लेकिन आज सुबह उनको संदेश दिया गया कि आप ट्रेक्टर ट्रॉलियों को पैक कर लीजिए क्योंकि अब दिल्ली कूच करने का समय आ गया है हालांकि एक बड़ी बात ये भी है कि किसान नेता जब सुबह यहाँ पर युवाओं को खास दोर्दे संबोधित कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि आप किसी भी प्रकार की हिंसा नहीं करेंगे बकाइदा किसानों को यहाँ पर कसमे दिल्वाई गई है उन्हें शपत दिल्वाई गई है कि हम नहीं चाहते कि हम जब अपनी जिम्यदारी पर आपको अपने घर से लेकर आया है तो किसी भी घर का कोई चिराग भुजे यह शब्द का इस्तमाल किया गया यह भी का गया कि हम नीचाते कोई हिंसा यहां पर हो तो शपत दिलाई गई कस्मे खिलाई गई लेकिन उसके बावजूद भी यहां पर किसानों ने जब आगे बढ़ने की कोशिश की तो उधर से रिटेलियेट किया हर्याना पुलिस ने और उधर से हम आपको बताता है कि हर्याना पुलिस ने हुआ है हुआ हुआ है